दुनिया में कलयुग आया या नहीं वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन सिनेमा में कलयुग जरूर आ गया है। क्या बोला, सबूत चाहिए अभी मिल जाएगा। Good luck Jerry Hotstar पे ये नई फिल्म आपके घर में घुसने को बेताब बैठी है और फिल्म का आज official trailer रिलीज किया गया है। बॉस, एक जमाना था जब एक्टर्स को ऑडिशन वगैरह देकर अपनी एक्टिंग साबित करके फिल्मों में काम मिलता था, वो था सतयुग। और अब Janhvi Kapoor ये बन के आई है इस नए सिनेमा के कलयुग की ब्रांड एम्बेसडर। चीते की चाल, बाजीराव की तलवार और Janhvi Kapoor की एक्टिंग, इन तीनों पे कभी शक नहीं करना चाहिए। एक्चुअली शक की गुंजाइश ही कहाँ है, जाह्नवी को एक्टिंग आती ही नहीं है, ये बात तो यूनिवर्सल फैक्ट बन चुकी है। सबसे पहले जिनको ये लग रहा है कि फिल्म का सब्जेक्ट कितना यूनिक और इंटरेस्टिंग है, उनके लिए ये जान लेना बहुत जरूरी है कि ये ओरिजिनल नहीं डुप्लीकेट माल है। जी हाँ, तमिल फिल्म है Kolamaavu Kokila नाम की, बस उसी के हिंदी रीमेक को Good Luck Jerry के नए पैकेट में बेचा जा रहा है। देखो, माना आप जाह्नवी को अच्छी फिल्में पकड़ा के ऑडियंस का फेवरेट बनाने की हर मुमकिन कोशिश करना चाहते हो, लेकिन दिल में जरा सा भी डर नहीं लगा कि ओरिजिनल फिल्म की एक्ट्रेस कौन है, nayanthara, कम से कम इतना तो देख लिया होता, और उनसे जाह्नवी का कंपेरिजन करना चाहते हो। उस फिल्म की किस्मत का फैसला खुद भगवान ही कर सकता है जिसका लीड एक्टर उसकी सबसे बड़ी कमजोरी बन जाए। मानते हो कि नहीं इस बात को, अगर जाह्नवी की जगह कोई रियल एक्टर होता तो ये trailer सुपरहिट बन जाता। कृति सेनन, सान्या मल्होत्रा बेटर ऑप्शन होते। सबसे ज्यादा जाह्नवी की आवाज खटक रही है मुझे, उनका वॉइस टोन और फिल्म का एक्सेंट दोनों आपस में बिल्कुल मैच नहीं कर रहे, कानों में शोर जैसा लग रहा है। और फिर जाह्नवी की डिक्शनरी में ई लेटर तो है ही नहीं जिससे ई फॉर एक्सप्रेशंस की शुरुआत होती है। एक तरफ आवाज गड़बड़, दूसरी तरफ एक्सप्रेशंस गायब, लो हो गया डायलॉग डिलीवरी का बंटाधार। वैसे दाद देती हूँ मैं उन लोगों की जिन्होंने इस फिल्म को बनाया है। नहीं मतलब चालाकी देखिए आपने, जाह्नवी के अराउंड जितने भी एक्टर्स हैं किसी को भी पकड़ लीजिए, ये सब वो कलाकार हैं जो नाम से नहीं अपने काम से याद होंगे आपको। दिल में अलग सा रिस्पेक्ट बाहर निकलता है हर बार इन लोगों को स्क्रीन पे देखकर। लेकिन अफसोस मेकर्स की ये चालाकी जाह्नवी की पुअर एक्टिंग को छुपा के रखने की फिलहाल मुझे तो फेल साबित होते हुए दिख रही है, क्योंकि लीड एक्टर को कैमरा से ज्यादा दूर रखना तो मुमकिन नहीं है, और जब जब कैमरा जाह्नवी पे जाएगा तो हर बार बेचारा ऑडियंस को गुड लक जरूर बोलेगा। बाकी देखो, ओरिजिनल फिल्म का टॉपिक कमाल का है, वहां कॉमेडी, थ्रिल, सस्पेंस, एक्साइटमेंट सब कुछ मिलेगा आपको। मजेदार कहानी जिसमें बसंती इस बार कुत्तों के बीच में नहीं नाच रही, बल्कि उल्टा गुंडे बसंती के इशारों पे नाचेंगे। अब जाह्नवी के अंदर उतना टैलेंट है कि वो बाकी एक्टर्स के साथ कम्पीट कर सकती हैं, मुझे तो इस बात पे डाउट है, और इस trailer ने उसको विश्वास में बदल दिया है। मेरे हिसाब से तो फिल्म की कास्टिंग ही गलत है। जेरी यहाँ पे बनना चाहिए मुझे, आपको, ऑडियंस को, और जाह्नवी को बनना चाहिए टॉम, फिर हम लोग भागेंगे अपनी जान बचा के। देखो, मुझे कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है कि जाह्नवी को फिल्म कौन देता है या फिर इतनी फिल्में उनको कैसे मिलती हैं, लेकिन हर बार जब वो कैमरा के सामने आएंगे किसी एक्टर का हक छीनने के लिए, मैं हमेशा उंगली उठाऊंगी, बुरा लगे तो लग जाए। बाकी आप बताओ, आप जाह्नवी उर्फ जेरी को गुड लक विश करोगे या फिर खुद को? 29 जुलाई को घर के टीवी स्क्रीन पे फिल्म का प्रीमियर देखने में इंटरेस्टेड हो या फिर इससे अच्छा बन टीवी की स्क्रीन पे खुद का चेहरा देखना पसंद करोगे? सच सच बताना दिल पे हाथ रख के। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं।